So hi everyone, this is Sameer. CET cell वालों की तरफ से काफी इंपॉर्टेंट अपडेट आई हुई है। CET CELL वालों ने Bonus Marks Declare कर दिए। कौन से SHIFT में कितने Bonus Marks मिले, कितने चेंज इन आंसर की हुए, SHIFT वाइज मैं आपको बताऊंगा कौन से SHIFT में कितने Bonus Marks मिले, कौन से SHIFT में कितने चेंज इन आंसर की हुआ है। चेंज इन आंसर की का मतलब क्या कि अगर सपोज, अ, करेक्ट ऑप्शन जो है सी है और CET CELL वालों ने आंसर की में बी दिया था, तो उसका मतलब है कि अगर उन्होंने करेक्ट किया है तो change in answer key that is C will be the correct answer. सब कुछ मैं आपको डिटेल में स्टेप बाय स्टेप थोड़ा सा एक्सप्लेन करूंगा। ऑल्सो CET CELL वालों ने कल ही जो है रिजल्ट डेट भी डिक्लेयर कर दी गई है। पीसीएम और पीसीबी के रिजल्ट डेट भी डिक्लेयर हो चुके हैं। आप सभी स्टूडेंट्स को मैं आपको यहाँ पे वीडियो में शो करने वाला हूँ क्या रिजल्ट डेट है और कितने कौन-कौन से SHIFT को जो है कितने Bonus Marks मिलने वाले, सब कुछ डिटेल में देखने वाले हम लोग। जो भी स्टूडेंट पहली बार इस चैनल पे आया है, चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना। ऐसे ही CET CELL से रिलेटेड काफी सारी अपडेट्स आते रहने वाली है, एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड स्टूडेंट्स को मैं जल्द से जल्द वीडियो प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड जो भी आपको अपडेट्स आएगी सबसे पहले आपको इस चैनल पे देखने को मिलेगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना एंड व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करके रख लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी या फिर कमेंट पिन सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां पे भी आप सभी स्टूडेंट्स को टाइम टू टाइम सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो CET CELL की तरफ से जो है यहाँ पे कल यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट्स देख सकते हो CET CELL की वेबसाइट पे यहाँ पे पीडीएफ जो है एक अपडेट हुआ है, that is MHT CET 2024 objection tracking. अब ये पीडीएफ मैंने डाउनलोड किया हुआ है ऑलरेडी। यहाँ पे देखो ये कल ही आया हुआ है नोटिस MHT CET 2024 29 मई 2024। अब यहाँ पे सारी डिटेल्स दी गई है, ठीक है। यहाँ पे कितने ऑब्जेक्शंस लिए गए हैं, उसमें से कितने रिजॉल्व हुए हैं, को कितने Bonus Marks मिले हैं, कितने चेंज इन आंसर की हुए, सब कुछ यहाँ पे आपको डिटेल में यहाँ पे एनालिसिस करके दिया गया है। थोड़ा स्टेप बाय स्टेप हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। यहाँ पे पीसीएम ग्रुप है और पीसीबी ग्रुप है, ओके। अब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स में पीसीएम की मैं बात कर रहा हूँ। पीसीएम में टोटल कितने नंबर ऑफ ऑब्जेक्शंस थे, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे पीसीएम में टोटल नंबर ऑफ ऑब्जेक्शन थे 1408, जिसमें से यूनिक आईडी एक, अब क्या होता है ना कि सेम क्वेश्चंस आईडी पे बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑब्जेक्शन रेज करते हैं, मतलब मल्टीपल ऑब्जेक्शन रेज होते हैं सेम क्वेश्चंस आईडी पे, तो इस वजह से जो है ये 1408 नंबर आपको दिख रहा है, जिसमें से यूनिक आईडी जो है 227। अब इसमें से भी जो है यहाँ पे आप देख सकते हो सारे नंबर्स है, फिजिक्स में कितने ऑब्जेक्शंस, अ, रेज हुए और उसमें से total number of unique IDs कितनी है और टोटल नंबर यहाँ पे आप सब कुछ देख सकते हो। उसमें से आप सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पे जो वैल्यू है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट दिस 47। अब यहाँ पे आप 47 क्या है, total number of objection ID resolve. अब पीसीएम या फिर पीसीबी दोनों SHIFT को कंसीडर करके यहाँ पे जितने सारे ऑब्जेक्शन रेस किए गए हैं, नियर अबाउट 14 1500 ऑब्जेक्शन रेस किए गए, जिसमें से सिर्फ 47 क्वेश्चन जो है रिजॉल्व किए गए हैं। 47 क्वेश्चंस पे यहाँ पे CET CELL वालों ने यहाँ पे रेस्पॉन्स किया हुआ है। अब वो 47 क्वेश्चंस में कौन-कौन से क्वेश्चंस को फुल मार्क्स दिए गए हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस का आंसर जो है चेंज किया गया है, वो सब कुछ यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट्स को देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो 1 से स्टार्ट है और 47 क्वेश्चंस का आपको यहाँ पे पूरा डिटेल्स देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल 47 क्वेश्चंस के आपको पूरे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा 47 क्वेश्चंस तक। अब यहाँ पे ना मैंने आप सभी स्टूडेंट्स के लिए पूरा एक डिटेल एनालिसिस बनाया हुआ है। यहाँ पे रैंडमली इन्होंने CET CELL वालों ने दिया है कि 16, यहाँ पे देखो 16 में, अ, SHIFT 2 आफ्टरनून SHIFT में फिजिक्स का question none of the option was correct, यहाँ पे क्वेश्चन आईडी दिया गया है। अगर आपके पास, अ, आंसर की है, अगर आपने डाउनलोड किया होगा तो आप ये देख सकते हो ये क्वेश्चन आईडी, उसका none of the option correct है, तो यहाँ पे फुल मार्क्स दिए गए। तो उसी तरह यहाँ पे ना सारे यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट डेट वाइज दिया गया है। मैं आप सभी स्टूडेंट्स को आपको पूरा एनालिसिस करके मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कौन से SHIFT को कितने BONUS MARKS मिले हैं। और यहाँ पे देखो चेंज इन आंसर की भी दिया है, ठीक है। यहाँ पे जैसे अभी देखो नाइन्थ में SHIFT 1, नाइन्थ में SHIFT 2, देखो ये सक-, अ, दो बज-, अ, दो बजे से 5 बजे तक का एग्जाम हुआ था, यानी कि आफ्टरनून SHIFT फिजिक्स में ये क्वेश्चन आईडी दिया गया 811895। अब यहाँ पे देखो चेंज इन आंसर की, चेंज इन आंसर की का मतलब कि अगर आपका ऑप्शन करेक्ट सी, अ, सही है और CET CELL वालों का ऑप्शन करेक्ट बी था तो वहां पे जो है चेंज इन आंसर की हुआ है, यानी कि जिसने भी ऑप्शन सी सिलेक्ट किया होगा उसको फुल मार्क्स मिले होंगे एंड जिसने भी ऑप्शन बी सिलेक्ट किया होगा उसका जीरो मार्क्स हुआ होगा। तो चेंज इन आंसर की में जो है जीरो भी होने के चांसेस है या फिर प्लस वन होने के भी चांसेस है, ठीक है। बाकी जो फुल मार्क्स है वो फुल मार्क्स तो उस SHIFT के सारे स्टूडेंट्स को फुल मार्क्स मिलने वाले, ठीक है। अभी मैं आप सभी स्टूडेंट्स को रिजल्ट की डेट भी मैं आपको बता देता हूँ। इसी पीडीएफ में जो है रिजल्ट की डेट इन लोग ने डिक्लेयर किया हुआ है। लास्ट में देखो यहाँ पे as per the report submitted by the expert, the above changes will be incorporated in the database and the result will be processed. MHT CET 2024 score card, M H, uh, PCM and PCB का ट्वेल्थ जून, बिफोर ट्वेल्थ जून। अब इन लोग ने बिफोर ट्वेल्थ जून बोला है, बट ये मेरी गारंटी है कि ये 12 जून को ही इन लोग रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे। बिफोर ट्वेल्थ जून बोलते हैं, लेकिन बारह बजे, 12 जून को भी जो है रिजल्ट आते नहीं है। रात के बारह, बारह बजे तक हम लोग वेट करते हैं रिजल्ट आने का, बट रिजल्ट जो है डिक्लेयर होते नहीं है। तो अब ये हम ये कंसिडर कर सकते हैं कि 12 जून को जो है MHT CET के रिजल्ट डिक्लेयर होने वाले हैं, ठीक है। ये सारी चीजें आप सभी स्टूडेंट्स को समझ गई, आई होप सारी चीजें यहाँ पे क्लियर हो गई। ओके, अभी मैं आपको इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन से SHIFT को कितने BONUS MARKS मिले और कितने चेंज इन आंसर की हुए, सब कुछ हम लोग डिटेल में देखेंगे। बट उससे पहले आप सभी स्टूडेंट्स को एक इंपॉर्टेंट अपडेट देना है Personal Counselling से रिलेटेड। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो क्या कर रहे हैं कि पेरेंट्स के नंबर से लॉग इन कर रहे हैं। आप प्लीज क्या करो कि आप अपना स्टूडेंट नंबर लॉग इन करो, क्योंकि स्टूडेंट लॉग इन नंबर ही जो है हम लोग व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर सकते हैं और एक ही नंबर ऐड हो सकता है व्हाट्सएप ग्रुप में, और वही व्हाट्सएप ग्रुप में जो है सारी अपडेट्स आपको प्रोवाइड की जाएगी, Personal Counselling से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड की जाएगी। और बहुत सारे स्टूडेंट्स के मुझे मैसेजेस आ रहे कि भैया हम लोग आफ्टर रिजल्ट ज्वाइन कर सकते हैं क्या। देखो इसमें क्या है कि आप आफ्टर रिजल्ट भी ज्वाइन कर सकते हो, बट हमारे जो Live Sessions है वो स्टार्ट होने जा रहे हैं सेकेंड जून से।
तो आप वो सारे Live Sessions को आप मिस कर सकते हो। उसमें Live Sessions में जो है मैं आप सभी स्टूडेंट्स को ब्रांचेस के बारे में सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाला हूँ, कौन से कॉलेजेस में प्लेसमेंट कैसे है, हम लोग Live Sessions लेने वाले हैं, जो जो कॉलेजेस में अभी स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं उन सारे स्टूडेंट्स को इन्वाइट करके उन कॉलेजेस का रिव्यू मैं आपके लिए कंडक्ट करवाने वाला हूँ। और बहुत सारे ऐसे सेशंस हम लोग के कंडक्ट होने वाले बिफोर रिजल्ट ओनली। तो ये सारी चीजें आप मिस आउट कर सकते हो अगर आप रिजल्ट तक वेट करते हो तो। और हमारा वैसे भी जो बैच वन है Personal Counselling का वो फुल होने को आया है, और जो भी स्टूडेंट्स को Personal Counselling में एनरोल करना है, जिसमें आप सभी स्टूडेंट्स को एक पर्सनलाइज, हर एक स्टूडेंट की एक डिफरेंट कॉलेज की लिस्ट होगी, आपके परसेंटाइल के अकॉर्डिंग, आपके कैटेगरी के अकॉर्डिंग, आपके Rank के अकॉर्डिंग, आपकी डिजायर ब्रांच के अकॉर्डिंग। अगर आपको पुणे के कॉलेजेस चाहिए तो सिर्फ पुणे के कॉलेजेस होंगे, अगर आपको मुंबई के कॉलेजेस चाहिए रीजन वाइज आपकी कॉलेज की लिस्ट प्रोवाइड की जाएगी। और ये फिफ्टीन हंड्रेड आपको बेस्ट प्राइस में जो है सारे features, one of the best features आप सभी स्टूडेंट्स को Personal Counselling में प्रोवाइड की जा रही है। और ये बिलीव मी, ये फिफ्टीन हंड्रेड में इससे कम प्राइस में आप सभी स्टूडेंट्स को कोई भी इतने फीचर्स में आपको काउंसलिंग कोई भी नहीं प्रोवाइड कर सकता। और क्वालिटी भी हम लोग मेंटेन करते हैं, आप चाहे तो जाके लास्ट ईयर के रिव्यू वीडियोस भी देख सकते हो। बहुत सारे फीचर्स है इस काउंसलिंग में, डिटेल वीडियो है, आप जाके वो देख लेना, ठीक है। डिटेल वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी सारी चीजें आप यहाँ पे देख सकते हो। और फिफ्टीन हंड्रेड जो है बैच वन का प्राइस है, जब बैच टू लॉन्च होगा उसकी प्राइस जो है वो टू थाउजेंड रुपीज होने वाली है। तो it's better कि आप बैच वन में ही एनरोल कर लो, जिसमें अभी लिमिटेड सीट्स ही बाकी है। और जो भी स्टूडेंट्स को अगर कुछ पूछना है काउंसलिंग से रिलेटेड, आप ये दो नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। ए टू जेड इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाली है, उसका आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। अगर आपको कैप राउंड से रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है तभी भी आपको कुछ भी टेंशन लेना नहीं है, क्योंकि वहां पे आपको काउंसलिंग में पूरा जीरो नॉलेज से जो सारी चीजें जीरो नॉलेज से आपको बता दी जाती है एंड वहां पे सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। राइजिंग एजुकेशन का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा आप सभी स्टूडेंट्स को एनरोल करने के लिए। चलो अभी आते हैं हम लोग Bonus Marks पे, ठीक है। सारे Bonus Marks हम लोग अभी डिस्कस करते हैं। SHIFT वाइज Bonus Marks आपको मैं बता देता हूँ, चलो ठीक है। सब लोग इनका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर इसका पीडीएफ जो है मैं अपने राइजिंग एजुकेशन ऐप पे प्रोवाइड कर दूंगा। अब सेकंड में मॉर्निंग SHIFT में सिर्फ एक ही Bonus Marks मिला है एंड आफ्टरनून SHIFT में जो है आफ्टरनून SHIFT में जो है दो Bonus Marks मिले, ठीक है। चेंज इन आंसर की जीरो है। Then यहाँ पे देखो थर्ड में मॉर्निंग SHIFT वालों का लक देखो, यहाँ पे आपको Bonus Marks जो है एट मिला है, बोन टोटल एट। अगर सपोज आपके सिक्सटी मार्क्स आ रहे हैं, अगर आपके सिक्सटी मार्क्स आए होंगे तो आपके अगर ये Bonus Marks मिला के ऐड करोगे तो सिक्सटी एट हो जाएंगे। अगर सपोज आपके अगर सपोज आपके सिक्सटी मार्क्स आ रहे हैं और यहाँ पे आपने eight marks bonus marks add कर दिया तो आपके टोटल सिक्सटी एट आ रहे हैं। अगर आपके नाइंटी मार्क्स आ रहे हैं तो आपके टोटल नाइंटी एट हो जाएंगे। अगर आपके वन हंड्रेड एंड टेन आ रहे हैं तो आपके टोटल वन हंड्रेड एंड एटीन आ रहे हैं। तो बहुत लकी स्टूडेंट्स है ये मॉर्निंग SHIFT वाले। और सिर्फ ये ऐसे ही नहीं, और भी बहुत सारे SHIFT में एट एट मार्क्स तक Bonus Marks मिला है और कोई कोई ऐसी भी SHIFT है जहां पे जीरो Bonus Marks मिला है। तो ऐसे भी चीजें हैं यहाँ पे देखो। अभी आफ्टरनून SHIFT में जो है तीन Bonus Marks मिले हैं। ओके, नेक्स्ट अभी देखते हैं फोर्थ में मॉर्निंग SHIFT में दो Bonus Marks मिला है और आफ्टरनून SHIFT में भी दो Bonus Marks और एक जो है चेंज इन आंसर की है। यहाँ पे जीरो भी हो सकता है और प्लस वन भी हो सकता है चेंज इन आंसर की में।
ठीक है, यहाँ पे नाइन्थ में फोर Bonus Marks और यहाँ पे देखो आफ्टरनून SHIFT नाइन्थ मई में आफ्टरनून SHIFT में यहाँ पे आप देख सकते हो एट Bonus Marks मिला है, टोटल एट। अगर आपका स्कोर वन हंड्रेड एंड टेन आ रहा है तो अगर आपने एट ऐड कर दिया तो ये वन हंड्रेड एंड एटीन हो जाएगा। अगर एटी मार्क्स आ रहा है, सपोज एटी आ रहा है तो एट अगर आपने ऐड कर दिया तो ये एटी एट हो जाएगा। एटी एट में नियर अबाउट आपके नाइन्टी प्लस परसेंटाइल आ सकते हैं। नाइन्टी प्लस, नाइन्टी प्लस परसेंटाइल पे आपको बेस्ट कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। अच्छे कॉलेज में एक टेक ब्रांच में आपको एडमिशन मिल जाएगा। बस उसके लिए कॉलेज की लिस्ट बहुत अच्छे से होनी चाहिए, एक्यूरेट होनी चाहिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट अभी हम लोग टेंथ में का देखेंगे। टेंथ में मॉर्निंग SHIFT में तीन Bonus Marks मिले और आफ्टरनून SHIFT में जो है यहाँ पे दो चेंज इन आंसर की है, यानी कि दोनों के दोनों आपके जीरो भी मार्क्स हो सकते हैं या फिर प्लस टू भी हो सकता है। ओके, नेक्स्ट जो है इलेवेंथ मॉर्निंग SHIFT वाले को जीरो मार्क्स। मैंने बताया ना कि कोई ऐसी भी SHIFT है जहां पे जीरो भी मार्क्स मिले हैं और कोई ऐसी भी SHIFT है जहां पे आठ आठ Bonus Marks भी मिले। जिनको आठ आठ Bonus Marks मिले उनकी तो चांदनी है। आप सभी स्टूडेंट्स के रैंक में बहुत ज्यादा डिफरेंस आने वाला है। सपोज अगर आपका स्कोर सेवेंटी भी आया होगा ना, सेवेंटी या फिर सेवेंटी फाइव भी, तो आप बहुत हाई जंप मारने वाले हो रैंक में। जिनका भी स्कोर सेवेंटी आया होगा ना आपके फ्रेंड में, उनका आप रैंक देखना एंड आपका रैंक देखना, कितना ज्यादा डिफरेंस आएगा। जब रैंक डिक्लेयर होगा तब आपको ये समझ में आएगा। अब यहाँ पे आफ्टरनून SHIFT वालों को सिर्फ दो ही Bonus Marks मिला है। अभी फिफ्टीन, अभी देखो ये फिफ्टीन वाले, फिफ्टीन मॉर्निंग SHIFT, ऐसे तीन SHIFT थे जिसमें आठ आठ Bonus Marks मिला है। अब, अब दो SHIFT मैंने आपको ऑलरेडी बताया और ये फिफ्टीन, फिफ्टींथ, अ, में, फिफ्टींथ में मॉर्निंग SHIFT वालों को भी जो है आठ Bonus Marks मिला है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे भी ये एट Bonus Marks मिले हैं आपको मॉर्निंग SHIFT में। मॉर्निंग SHIFT में कितना आठ Bonus Marks मिला है और आफ्टरनून SHIFT वालों को तो एक भी नहीं मिला है। उसी तरह सिक्सटीन मई में एक एक Bonus Marks मिला है और एक चेंज इन आंसर की है एंड सेवनटीन वालों को तो जीरो जीरो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स के एग्जाम ऑलरेडी खत्म हो चुके थे, बहुत ही लिमिटेड स्टूडेंट्स के एग्जाम कंडक्ट हुए थे एंड मोस्टली मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने जो है यहाँ पे ऑब्जेक्शन भी रेस नहीं किया होगा, इस वजह से यहाँ पे Bonus Marks भी जीरो जीरो है। ठीक है, ये पीडीएफ मैं आप सभी स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कर दूंगा। आप, अ, राइजिंग एजुकेशन का ऐप डाउनलोड करो, वहां पे आप सभी स्टूडेंट्स को मिल जाएगा। ओके, आई होप सो सारे डाउट्स क्लियर हो गए आप सभी स्टूडेंट्स के। जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है Personal Counselling के लिए जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। बैच वन जो है सीट फुल होने को आ गए हैं, जैसे ही बैच वन क्लोज हो जाएगा फिर बैच टू जो है हमारा जब result डिक्लेयर होगा तब हम लोग का लॉन्च होने वाला है। फिर वहां पे प्राइस भी जो है बढ़ सकती है, टू थाउजेंड रुपीज हो जाएगी। तो इट्स बेटर कि जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है जल्द से जल्द एनरोल कर लीजिए। और हमारा Live Sessions भी स्टार्ट होने जा रहा है और जो भी स्टूडेंट्स को डाउट है काउंसलिंग से रिलेटेड वो आप इन दो नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अगर आपको कुछ भी, अगर आपको Parents को शो करना है भैया, अ, Parents को अगर आपको कन्विंस करना है तो आप हमारे लास्ट ईयर के रिव्यू वीडियोस भी दिखा सकते हो, एज वेल एज ऐप पे भी बहुत सारे रिव्यूज हम लोग ने पोस्ट किए हुए हैं, वो भी आप देख, देख सकते हो या फिर रीड कर सकते हो। कैसे एनरोल करना है सब कुछ आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Okay, thank you so much. I hope so आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा और ऐसे ही अपडेट वीडियोस देखना है और काउंसलिंग से रिलेटेड वीडियोस देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.